तो इस बीचे एक बड़ी खबर राजधानी पटना से सामने आ रही है जहाँ बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने निशाना साधाय प्रधान मंत्री मोदी और केंद्रिय मंत्री स्मृतिय इरानी पर उन्होंने साफ तो पर काए मैं बड़े स्कूब में पढ़ा हूँ लेकिन मेरी डिगरी फरजी नहीं है प्रधान मंत्री और स्मृतिय इरानी को चाहिए कि वो अपनी डिगरी दिखाए तो ये बड़ी खबर सामने आ रही है विहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने निशाना साधा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्री मंत्री स्मृतिय इरानी पर उन्होंने साफ तोर पर काए मैं बड़े स्कूब में परहा हूँ लेकिन मेरी डिगरी फरजी नहीं है प्रधान मंत्री और स्मृतिय इरानी को चाहिए कि वो अपनी डिगरी दिखाए तो इस ख़वर पर जादर जानकारी के साथ हमारे सहयोगी शक्ती पटना से बने हुए फोन लाइन पर शक्तिय बड़ी खबर सामने आ रहे है निताप्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने प्रधान मंत्री मोधी और केंद्रिय मंत्री स्मृतिय इरानी पर सीधा निशाना साथ है उन्होंने उनकी डिगरी पर ही सवाल खड़ा कर दिया है जी राहूल आपको बता दे कि तेश्वी यादव की डिगरी पर लगातार बीजेपी और जेडियू के तरफ से लिखा जा रहा है तेश्वी यादव मैंत्रिक पास भी नहीं है उनकी पर लगातार सवाल खरे हो रहे हैं इसको लेकर आप देश्वी यादव ने एक बड़ा बयान दिया है तेश्वी यादव ने कहा कि मैं जो जी स्कूल से परहा हूँ वो बड़ा इस्कूल है और मेरे पास जो डिगरी जित क्लास के लिए है वो फर्जी नहीं है और उन्होंने पर पहले अपना डिगरी दिखा तक किसी कोई रिकॉर्ड नहीं है प्रहमनती और स्मितय इरानिक दोनों प्रतिफाक्श झतवी यादव ने सीध्य प्रधान मंत्री मोदी और केंद्री मंत्री स्मिती इरानिके डिगरी पर ही सवाल उठाई उन्होंने साफ़त और परकाए कि जहां तक उन्होंने सही डिगरी उनके पास है ऐसे बीजेपी को चाहिए कि वो देश के प्रधान मंतिरी और केंदरी मंतिरी स्मृति इरानी की डिगरी सब के सामने लाए